अब हमें जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसके अंदर हम जो step one, step two, step three में डालने वाले हैं, एक बार देखते हैं कि कैसे कहाँ कौन सी चीज़ डालनी है। सबसे पहले दिया हुआ है profit for the year before tax and after considering all the following things. मतलब आप ये दिया है बिफोर टैक्स बट बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं कंसीडर करने के लिए, तो हम पहले उनको कंसीडर कर लेते हैं क्योंकि हमें निकालना क्या है, net profit before tax and extra ordinary item, वो बाकी है। सो, चलो हम यहाँ लिखते हैं पहले नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स, ठीक है, सिर्फ टैक्स तक ही दिया हुआ है। So that is two lakh fifty thousand. इसको इनसाइड the column हमें अमाउंट लिखना है। अब देखो डेप्रिसिएशन दिया है, गुडविल दिया है, ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व दिया है and gain on sale of land दिया है। तो ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व तो हम यहीं ऐड कर देते हैं फर्स्ट वाले में, तो यहाँ हम ऐड करेंगे transfer to general reserve, G R लिख रही हूँ मैं, ठीक है, that is seventy thousand and we got our answer, क्योंकि उसके बाद तो कुछ है नहीं ऐसा जो हमारे फर्स्ट स्टेप में आए, तो हम आंसर पे आ रहे हैं net profit before tax and extra ordinary items. Okay, तो we got to our first step, first step complete हो जाता है यहाँ तक। आंसर कितना आ गया, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम एडजस्टमेंट्स करने वाले हैं non cash non operating items का। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, second step, adjustment of non cash and non operating items. Okay, now just check in the question, कौन सी non operating non cash items है। Depreciation, yes. Goodwill amortized, goodwill कम हुई है, yes. Gain on sale of land, yes. उसके नीचे आप देखोगे क्वेश्चन के अंदर करंट एसेट और करंट लायबिलिटी के चेंजेस है, वो तो हमारा थर्ड स्टेप है, that is not our second step. तो हम सेकंड स्टेप में क्या करने वाले हैं, ऐड करने वाले हैं जो non cash and non operating expenses है, जैसे कि डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन दिया हुआ है कितना, one lakh. Then they have given goodwill amortized, goodwill कम हुई है तो गुडविल भी ऐड करेंगे हम, कितना, फिफ्टी थाउजेंड। Then नीचे दिया है gain, gain not loss, gain on sale of land. तो गेन जब भी दिया होता है तो वो नॉन ऑपरेटिंग इनकम है, इनकम नॉन ऑपरेटिंग इनकम को हम लेस करते हैं, ऐड नहीं करते। तो यहाँ आ जाता है मेरा gain On sale of land, कितना दिया हमें gain, that is thirty thousand. तो यहां तक हमारा हो जाता है स्टेप टू। स्टेप टू का आंसर निकालें। स्टेप टू का आंसर आ रहा है, क्या था याद करो, क्या लिखते हैं हम, हाँ, ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स बिफोर चेंजेस, याद करते जाओ साथ साथ, चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल, ये ध्यान रखना है, ठीक है, कि स्टेप वन का आंसर क्या है, स्टेप टू का आंसर को क्या बोलते हैं, स्टेप थ्री के, ये स्टेप वन का आंसर है, ये स्टेप टू का आंसर है, ठीक है। चलिए थ्री लाख ट्वेंटी प्लस करेंगे four lakh seventy, four lakh seventy minus thirty, वैसे भी कर सकते हैं, that is four lakh करके देखो कितना आ रहा है, four lakh forty thousand. We got our answer for step two. Now step three, step three में क्या करना था, वर्किंग कैपिटल चेंजेस दिखाने थे, तो वर्किंग कैपिटल चेंजेस दिखाते हैं। चलिए क्या है, ट्रेड रिसीवेबल हमारे बड़े हैं, एसेट बड़ी है, ठीक है, ओके। Then closing opening देखें, अगर ट्रेड पेएबल का तो कम हुआ है, मतलब लाइबिलिटी कम हुई है, ठीक है, पेमेंट की होगी। प्रीपेड एक्सपेंस देखें तो कितना हुआ है, closing balance is forty and opening balance is sixty, तो मतलब वो भी कम हुए हैं। चलो ऐड करते हैं और लेस करते हैं, क्या ऐड करना है क्या लेस करना है वो देख लेते हैं। ट्रेड रिसीवेबल्स हमारे बड़े हैं, एसेट जब भी बढ़ती है तो हमारा पैसा गया है, ट्रेड रिसीवेबल बड़े हैं हमारे two lakh thirty, two lakh twenty, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्रेड रिसीवेबल्स, ठीक है, हमारे ट्रेड रिसीवेबल बड़े हैं, जब भी एसेट बढ़ती है, करंट एसेट बढ़ती है तो पैसा जाता है, तो वो मेरा हो गया टेन थाउजेंड, ठीक है। फिर ट्रेड पेएबल कम हुए हैं, ट्रेड पेएबल कम हुए हैं, वन लाख फिफ्टी था अब वन लाख है, मतलब क्लियरली हमने पेमेंट की होगी, ठीक है, पेमेंट की होगी तो हमारा कैश आउटफ्लो है, तो ट्रेड पेएबल भी यहीं आएगा। ट्रेड पेएबल कितना हो गया, फिफ्टी थाउजेंड माइनस हो गया। चलिए नेक्स्ट, प्रीपेड एक्सपेंस कम हुए हैं, एसेट का कम होना, एसेट का कम होना मतलब पैसा का आना, तो ऐड में जाएगा, this will be prepaid expenses. Sixty थे फोर्टी हो गए तो ट्वेंटी ऐड हो गए, ठीक है। लास्ट अब हमारा आंसर आ जाएगा, यहाँ पे टेक्स्ट का तो कुछ पार्ट दिया नहीं है, तो obviously directly we are coming to the answer, that is cash flow from operating activities. ठीक है, लास्ट में आंसर आ जाएगा। कैलकुलेट करो, फोर लाख सिक्सटी ये ऐड हुआ है, four lakh sixty minus sixty, तो आंसर आ गया हमारा फोर लाख। ओके, समझ आया? इसको आउटर कॉलम में डालना है। As we know four lakh is our answer for cash flow from operating activity. तो याद रखना है step one, step two, step three and will get the answer. Okay, practice करो, प्रैक्टिस करने से ही सारी चीज़ें समझ में आएंगी। हम कर रहे थे cash flow from operating activity, अब हम वही कर रहे हैं, लेकिन अब हमारे पास एक पूरी बैलेंस शीट है। उस बैलेंस शीट के अंदर नोट्स टू Accounts हैं। आप देख पाओगे यहाँ पर स्क्रीन पे वो पर्टिकुलर क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है तो ऑब्वियसली क्वेश्चन आप एक बार देख लो, उसके बाद उसमें से हम एंट्रीज उठाकर डालेंगे अपने cash flow from operating activities में। अभी हम पूरा कैश फ्लो नहीं बना रहे हैं, इसमें ऑपरेटिंग एक्टिविटी ही बना रहे हैं, लेकिन हमने फॉर्मेट पूरा प्रॉपर लिखा है। सी पर्टिकुलर रुपीज़ रुपीज़, तो ये इनर कॉलम है रुपीज़ का, ये आउटर कॉलम रुपीज़ का है। ठीक है, अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Just see the balance sheet. अब बैलेंस शीट के अंदर क्लियरली गिवन है, इक्विटी एंड लायबिलिटी गिवन है, शेयर होल्डर्स फंड गिवन है, share capital, reserve and surplus, long term borrowing, trade payables, short term provisions दिया है जिसके ब्रैकेट में क्लियरली गिवन है प्रोविजन फॉर टैक्स। ठीक है, इसलिए उन्होंने उसका नोट नंबर नहीं दिया है। एसेट गिवन है, नो नॉन करंट एसेट है जिसमें tangible, intangible, non current investments आ रही हैं। करंट एसेट्स है inventory, trade receivable, cash and cash equivalent. और नोट्स टू अकाउंट में अगर आप जाओगे तो दिख रहा है जो टेंजिबल और इनटेंजिबल एसेट्स हैं, now note number one, note number two, जिसके अंदर एसेट को प्रॉपरली डिफाइन किया कि टेंजिबल कौन सी है, that is machinery, उसका डेप्रिसिएशन भी दिया है साथ में, इक्विपमेंट उसका भी दिया है answer, then intangible asset goodwill को डिफाइन किया है। हमें क्या चाहिए होता है पहले, अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए net profit before, actually before हमें निकालना है, आफ्टर दिया हुआ है। तो अगर आप आफ्टर देखोगे तो रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर आपने देख आपको देखना पड़ेगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड और टू लाख दिखा हुआ है, लिखा हुआ है, आप देख सकते हो उस क्वेश्चन में लिखा हुआ था। तो हम यहाँ लिखेंगे पहले तो cash flow from operating activity, इसके अंदर हम लिखेंगे नेट प्रॉफिट। यहां पे आपको क्या दिया हुआ है, आफ्टर दिया हुआ है, आपको बिफोर पे जाना है। आफ्टर टैक्स कितना दिया हुआ है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स क्लोजिंग में दिया है three lakh fifty thousand ओपनिंग में दिया है टू लाख, तो हम क्या करने वाले हैं, three lakh fifty minus two lakh करके वन लाख फिफ्टी थाउजेंड जो हमारा आंसर आता है प्रॉफिट का, वो रखा यहाँ पे हमने, ठीक है। अब हम दूसरी एंट्री देखेंगे, क्या हमारे पास डिविडेंड है, क्या हमारे पास टैक्स है, क्या है। Let's see from the question. Question में आप देख सकते हो करंट लायबिलिटी, करंट लायबिलिटी के अंदर शॉर्ट टर्म प्रोविजन दिया है, प्रोविजन फॉर टैक्स, उसमें करंट ईयर का बैलेंस दिया है फिफ्टी थाउजेंड और प्रीवियस ईयर का बैलेंस दिया है थर्टी थाउजेंड। हमेशा ध्यान रखना है इसमें हम सिर्फ करंट ईयर का बैलेंस ही लेंगे। अदर देन that अगर हम देखें तो डिविडेंड भी नहीं दिया है नीचे, ना ही एडिशनल इन्फॉर्मेशन में, ना इंटरिम डिविडेंड है, ना ही अदर एंट्रीज है जो हमें चाहिए स्टार्टिंग में। हमें सिर्फ चाहिए अब प्रोविजन फॉर टैक्स और कुछ नहीं। तो that is why we are taking provision for tax current year into the sum. तो अब हम क्या करेंगे, प्रोविजन फॉर टैक्स को यहाँ ऐड कर देंगे। Will write add provision for tax, as I said current year का अमाउंट लिखना है, that is fifty thousand, ठीक है, that is fifty thousand. आप फिफ्टी थाउजेंड को ऐड करके टू लाख यहाँ डायरेक्टली लिख सकते हो। हम एक काम करेंगे, जो भी एडलेस करना होगा वो एडलेस करने के बाद इसको लिखेंगे, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट एंट्री पे जाते हैं। अब हमें क्या चाहिए, हमारा नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकल चुका है। अब हम देखेंगे non cash non operating items. Non cash non operating item में which we can see from the above question, question में देख सकते हैं क्या ढूंढना पड़ेगा हमें, depreciation. Yes, depreciation notes to accounts में क्लियरली गिवन है, accumulated depreciation one lakh eighty thousand, that means twenty thousand इस साल का डेप्रिसिएशन है। ओहो नहीं, हमें अकाउंट बनाना पड़ेगा एसेट का। जब भी इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन दिया होता है तो पहले आप एसेट का अकाउंट बना लो, जिससे आपको क्लियर पता चले कि आपका टोटल डेप्रिसिएशन या फिर लॉस या प्रॉफिट क्या है। तो अभी इसके बाद हम पहले बनाएंगे अपना account of any fixed asset. इसके बाद हमारा आ चुका है this much we are done with. ये हमारा टू लाख क्या आया, net profit, net profit before tax, ठीक है, ये बिफोर टैक्स आ चुका है क्योंकि हमने ऐड कर लिया टैक्स को, तो ये बिफोर टैक्स हमारा आ चुका है। इसके बाद हम क्या करने वाले हैं, non cash non operating items, non cash non operating items, okay, इनका हम एडजस्टमेंट करेंगे, this will be adjustment. अब इसके अंदर सबसे पहले डेप्रिसिएशन चाहिए हमें। अब डेप्रिसिएशन के लिए as we have read the question, उसमें क्लियरली लिखा है कि हमें अकाउंट बनाना पड़ेगा। Let's see account कैसे बनता है। हमें लेजर अकाउंट बनाना आता है, we all know that. हम क्या करेंगे, इसे रफ में बना रहे हैं, इसीलिए इसको प्रॉपर फॉर्मेट बनाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल आप क्या कर सकते हो, पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है, इस तरीके से आप लिख सकते हो डेबिट क्रेडिट, क्योंकि ये बनाने के लिए नहीं बोला है, ऑपरेटिंग को बनाने के लिए बोला है, इसे हम नोट्स में बना रहे हैं तो इसलिए इसको थोड़ा रफ बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, मशीनरी जो हमारी एसेट है, मशीनरी अकाउंट, उसके एग्जैक्ट नीचे Accumulated depreciation account. यहाँ पे हम डेप्रिसिएशन अकाउंट बनाएंगे, या फिर आप सिर्फ सिर्फ डेप्रिसिएशन या प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन जो आपको सही लगे वो लिख सकते हो। तो वो आप हमने बनाया डेबिट क्रेडिट, यहाँ पे पर्टिकुलर्स लिखना है तो भी ठीक है। As I said this is your notes, आप चाहो तो लिखो, नहीं तो यहाँ से तो सिर्फ आप क्या कर रहे हो, अमाउंट उठा कर अपने ऑपरेटिंग में डाल रहे हो। तो आपको क्या करना है, ये अकाउंट का प्रिपरेशन करना है। यहाँ से आप अमाउंट उठाने वाले हो अपने ऑपरेटिंग के लिए, ठीक है। चलिए सी the question, क्या कितना बैलेंस दिया है, क्या दिया है, फिर हम उसके अंदर एंटर करते हैं। अब हम देख सकते हैं कि मशीन के मशीनरी के अंदर जो बैलेंस है वो opening balance two lakh eighty है, क्लोजिंग बैलेंस टू लाख है। एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है one lakh for the this year, that means two thousand eighteen, और जो भी आप ले सकते हो ट्वेंटी, और लास्ट ईयर का हमारा इसमें दिया हुआ है एटी थाउजेंड। तो करंट ईयर का है one lakh accumulated depreciation, previous year का है eighty thousand. Now what we need to do, अब हमें देखना है additional information. You can see in the additional information eighty thousand accumulated depreciation है उसका, मशीन का कॉस्ट है एटी थाउजेंड, उसका एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है ट्वेंटी थाउजेंड, उसे लॉस पर सेल कर दिया गया है, लॉस कितना एटीन थाउजेंड। तो ये कहीं ना कहीं हमारी मशीनरी अकाउंट से कनेक्टेड है। अब हम इसकी एंट्री करेंगे मशीन के बैलेंसेस के साथ, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के साथ, एंड then हमारे loss on sale of machinery and all जो होगा वो सारा हम एक साथ देखेंगे। अब हम क्या करेंगे, मशीनरी में उसके बैलेंस डालेंगे। पहले हमें समझना है कि मशीनरी जो अकाउंट है वो एसेट अकाउंट है, इसीलिए उसका बैलेंस ब्रॉड डाउन डेबिट में आता है, कैरेट डाउन क्रेडिट में आता है। पहले हमें ये समझना है। सेम वे एक्यूमुलेटेड का उल्टा होता है क्योंकि ये एक लायबिलिटी अकाउंट है, प्रोविजन है, तो यहाँ पे इसका ब्रॉड डाउन आएगा, यहाँ पे इसका कैरेट डाउन आएगा। ये हमें ध्यान रखना है। कभी भी कोई भी अकाउंट बनाओ तो एसेट है तो ब्रॉड डाउन डेबिट, क्रेडिट में कैरेट डाउन, लायबिलिटी है तो उल्टा जाता है। You can see that clearly. Brought down balance है हमारा टू लाख और कैरेट डाउन बैलेंस है हमारा two lakh eighty thousand. Here machine का बैलेंस दिया हुआ है two lakh eighty, carried down जो भी हम क्लोजिंग बोलते हैं, ओपनिंग है टू लाख, मतलब ये प्रीवियस ईयर का बैलेंस, ये करंट ईयर का बैलेंस। प्रीवियस ईयर का ओपनिंग होता है, करंट ईयर का क्लोजिंग होता है। अगर मैं देखती हूँ एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट तो प्रीवियस ईयर का बैलेंस है एटी थाउजेंड और करंट ईयर का बैलेंस है वन लाख, करंट ईयर का बैलेंस है वन लाख। अब हमें समझना है जो मशीन हम सेल कर रहे हैं उसका एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है ट्वेंटी थाउजेंड, मतलब यहाँ डेप्रिसिएशन से वो निकल कर चला जाएगा मशीन में। कभी भी कोई भी मशीन अगर बिकती है तो उसका डेप्रिसिएशन हम एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन से निकाल कर मशीन में डाल देते हैं। तो यहाँ पर हम डेप्रिसिएशन को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, तब हम यहाँ एंट्री लिखेंगे to machinery account. कितना हम उसका डेप्रिसिएशन ट्रांसफर कर रहे हैं? ट्वेंटी थाउजेंड। जो मशीन हमने बेची उसका डेप्रिसिएशन ट्वेंटी थाउजेंड है, वो हम ट्रांसफर कर रहे हैं। सो, यहाँ हम लिखेंगे बाय एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट। पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अगेन मैंने बोला ये नोट्स हैं, तो इसका आप टोटल अमाउंट से देखने वाले हो जो आपको लेकर जाना है वहाँ ऑपरेटिंग के अंदर, ठीक है। Now accumulated depreciation हम ट्रांसफर कर चुके हैं। अब हमने एक मशीन को थी कितने की मशीन? एटी थाउजेंड की, उस पर डेप्रिसिएशन लगा ट्वेंटी, कितने की हो गई? सिक्सटी। सिक्सटी के अगेन हमने लॉस भी किया है। If you know, हमने पढ़ा था जब क्वेश्चन, उसमें क्लियरली लिखा हुआ है लॉस, तो हम लॉस क्रेडिट में लिखते हैं और प्रॉफिट डेबिट में लिखते हैं क्योंकि ये लेजर है, जर्नल नहीं है। जर्नल में हमेशा प्रॉफिट आपका आता है क्रेडिट में और लॉस आपका आता है डेबिट में, लेकिन जब वो ट्रांसफर होता है लेजर में तो वो उल्टा होता है। तो हम यहाँ लिखेंगे by loss on sale of machinery. ये अब आपके ऊपर है कि आप पूरा लिखना चाहते हो, आधा लिखना चाहते हो, क्योंकि ये अगेन नोट्स हैं। तो एटीन थाउजेंड का हमें लॉस हुआ है, एट्टी की थी, ट्वेंटी का आपका गया डेप्रिसिएशन, ट्वेल्व एटीन का गया आपका लॉस। तो eighty minus twenty sixty, sixty minus eighteen, बताइए सिक्सटी माइनस एटीन, तो हमारे पास कितने आए? जितने भी आए that is bank by bank हम सेल में लिखेंगे यहाँ पे। जब भी कोई ऐसा जाती है क्रेडिट में आती है डेबिट में, ये जा रही है, कितने में जा रही है? That is forty two thousand. Got it. अब ये चीज़ तो हमें समझ में आ गई, यहाँ वाला टोटल कर लेंगे, उस हिसाब से हमें पता चलेगा कि हमने कितनी एसेट ली। ये हमारा बैलेंसिंग फिगर है, ये हमारा परचेज है। डेबिट में परचेज आता है, क्रेडिट में सेल आता है। तो अगर वहाँ का टोटल करें, see fifty sixty eighty, two lakh eighty plus eighty that is three lakh sixty. Three lakh sixty में से टू लाख चला गया, मतलब हमने वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की मशीन को परचेज किया है। Now close the other account. ये अकाउंट यहाँ का टोटल अगर दिख रहा है मुझे डेबिट का, तो this is one lakh twenty. As you know, जिसका ज़्यादा होता है उसका हम पहले लिखते हैं वन लाख ट्वेंटी। यहाँ एट्टी है, तो यहाँ क्या होगा? यहाँ होगा इस साल का डेप्रिसिएशन, करंट ईयर का डेप्रिसिएशन। तो करंट ईयर का हमारा जो डेप्रिसिएशन आ रहा है वो आ रहा है फोर्टी थाउजेंड। तो हमें इस फोर्टी थाउजेंड को लेकर जाना है अपने ऑपरेटिंग में। याद रखना है, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट अगर बन रहा है, ये वाला डेप्रिसिएशन जाता है, ये नहीं। जो मशीन बिकती है उसका डेप्रिसिएशन ट्रांसफर होता है, और जो मशीन मतलब टोटल मशीन का डेप्रिसिएशन जाना चाहिए इंक्लूडिंग that sold वाला machine. So this is forty that we are going to take in operating. Now see here, non cash non operating item में depreciation is the first thing which we have taken from account.
तो डेप्रिसिएशन आप वर्किंग नोट में दिखा सकते हो वन, ये मेरा वर्किंग नोट वन दिखा दो। अगेन इसका अमाउंट कितना है फोर्टी थाउजेंड, सो आप इसे फोर्टी थाउजेंड लिख सकते हो। Now see the next part, क्या हम नॉन कैश नॉन ऑपरेटिंग में कौन सी और वाली और चीज़ें हैं जो हमें डालनी है। अब आप क्वेश्चन देख सकते हो, इसमें हमें और क्या चाहिए, non cash non operating item के अंदर डेप्रिसिएशन ऑलरेडी आ चुका है। हाँ, लॉस लॉस हम ट्रांसफ़र करते हैं, प्रॉफिट हम ट्रांसफ़र करते हैं, एंड then कुछ गुडविल या फिर कोई ऐसी टेंजिबल इंटेंजिबल एसेट है जो अमोर्टाइज डेप्रिसिएशन हुआ है, डेप्रिसिएशन ऑलरेडी लिख दिया है। तो अब यहाँ पे हम देख रहे हैं क्वेश्चन के अंदर गुडविल, यस गुडविल हमारा लास्ट ईयर वन लाख था, इस ईयर नाइन्टी फाइव थाउजेंड है, तो इसका मतलब गुडविल अमोर्टाइज्ड हुई है। सारे के सारे आइटम्स को देखिए, फिर एसेट्स को देखिए, एसेट्स वाला पार्ट तो हमारा ऑलरेडी हो चुका है तो उसे देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। As you can see non current investment बढ़ी है, मतलब वो परचेज हुई होंगी। गुडविल कम हुई है, वो अमोर्टाइज्ड हुई है, तो और कोई आइटम इसमें हमें नहीं दिख रही है पूरे क्वेश्चन में, सिर्फ दो ही चीज़ें बाकी हैं, that is loss on sale of machinery and goodwill amortised. चलो डालते हैं उसे एंट्री के अंदर। सो, यहाँ डाल रहे हैं हम loss on sale of machinery. Loss डालते हैं तो हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं, प्रॉफिट होता है तो हम डिडक्ट करते हैं, वो हमें ध्यान रखना है। तो लॉस कितना है हमारा, that is eighteen thousand, you can see clearly. And अभी हमने बोला गुडविल अमोर्टाइज्ड हुई है, तो गुडविल अमोर्टाइज्ड हुई है तो हम यहाँ लिखेंगे गुडविल कितनी अमोर्टाइज्ड हुई है, goodwill amortised five thousand. Will see the other entry now. इसके बाद हमारा operating profit before working capital change आ चुका है। अब सी वर्किंग कैपिटल के लिए हम बैलेंस शीट में देखेंगे current asset, current liability. Current liability देखिए ट्रेड पेएबल गिवन है, ट्रेड पेएबल आपके बढ़ गए हैं तो कभी लायबिलिटी बढ़ जाती है तो हमें ऐड करना होता है। शॉर्ट टर्म प्रोविजंस दिए हैं, प्रोविजन फॉर टैक्स वो नहीं लेंगे हम यहाँ पे क्योंकि ऑलरेडी उसे हम ले चुके हैं तो उसे हम नहीं लेंगे, मतलब सिर्फ ट्रेड पेएबल आएगा करंट लायबिलिटी में से। करंट एसेट देखेंगे, करंट एसेट में इन्वेंट्री है जो बढ़ चुकी है, कैश अगेन ट्रेड रिसीवेबल्स हैं वो भी बढ़ चुके हैं, वो दोनों लेंगे। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट को हम नहीं लेते हैं, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट को हम लास्ट में लेते हैं, ध्यान रखना है। करंट लायबिलिटी में से प्रोविजन फॉर टैक्स नहीं ले रहे, करंट एसेट में से कैश एंड कैश इक्विवेलेंट नहीं ले रहे, तो हम लेंगे trade payable, inventory, trade receivable in that account. अब यहाँ पे हमें वही वाली चीज़ें ऐड करनी है। पहले हम लिखेंगे operating profits before change in working capital. Working capital के अंदर चेंज किए बगैर हमारा प्रॉफिट कितना है। तो आप क्या करोगे, इसको टोटल कर लेते हैं क्योंकि इस ये वाला पार्ट की ज़रूरत नहीं है, इसको ही टोटल करना है हमें यहाँ तक। This is two lakh, two lakh forty, two lakh fifty, two lakh sixty three, two lakh sixty three thousand यहाँ तक हमने ऐड कर लिया। अब हम क्या करेंगे, वर्किंग कैपिटल का चेंज अभी देखा हमने, देखा ना, ट्रेड पेबल हमारे ऐड हो रहे हैं क्योंकि ट्रेड पेबल बढ़ रहे हैं। As we have seen in the balance sheet, trade payable हमारे ऐड कितने हो रहे हैं, सेवनटीन थाउजेंड ऐड किया। The next हम क्या करें, अच्छा एसेट्स, हमारी एसेट्स भी इंक्रीज हो रही थी तो हमें एसेट्स इंक्रीज होती हैं तो हम लेस करते हैं, लाइबिलिटी इंक्रीज होती है तो हम ऐड करते हैं, इसलिए हमने ट्रेड पेबल को ऐड किया है और हम लेस करेंगे किसे, दो चीज़ें थी हमारी याद है, inventories, first was inventory and next was trade receivables, trade receivables. Now inventory का अमाउंट देखो कितना ऐड हुआ है, that is seventy five thousand, check कर लो, एंड ट्रेड रिसीवेबल का सिक्सटी सेवन थाउजेंड, ये हमारा यहाँ से कितना बड़ा था तो हमने उसको लेस कर दिया। इसको आप माइनस में लिख सकते हो, जहाँ भी लेस करना हो माइनस में लिख सकते हैं। यहाँ पे अभी हमारा क्या आएगा, यहाँ आएगा कैश। अगर आपका माइनस में आंसर आ रहा है तो यूज्ड, नहीं माइनस में आ रहा है तो flow. Cash flow before tax, हमारा टैक्स देने से पहले कितना फ्लो हो रहा है। चलिए पहले उसको देख लेते हैं। टू लाख एट्टी ये हुआ, as we can see seventy eighty two lakh eighty हुआ। इसे आप ऐड करेंगे तो कितना अमाउंट आ रहा है हमारा, सेवेंटी फाइव प्लस this. आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं clearly, two lakh eighty thousand बाहर लिख दिया, इसमें से हम इसको माइनस कर रहे हैं zero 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 and we have this seven plus five two twelve that is fourteen, तो वन आपका कैश फ्लो बिफोर टैक्स आ चुका है। कैलकुलेट करेंगे seven three one lakh thirty eight thousand. अब ये बिफोर टैक्स है, हमें आफ्टर टैक्स निकालना है ना, टैक्स देने के बाद। तो हम क्या करेंगे, टैक्स को लेस कर देंगे। आपने बैलेंस शीट में देखा था प्रोविजन फॉर टैक्स जो लास्ट ईयर का था, तो वो हम मानते हैं tax paid that is thirty thousand. वो क्या है, थर्टी थाउजेंड, उसे माइनस कर देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा last cash flow from operating activity. Last में लिखेंगे cash flow from operating activity, answer आ चुका है वन लाख एट थाउजेंड, सीधा सीधा, ठीक है। तो cash flow from operating activity आ चुका है वन लाख एट थाउजेंड। क्या किया पूरे क्वेश्चन में, हमें Accounts भी बनाने थे, उन अकाउंट से हमने अमाउंट डेप्रिसिएशन का उठाया है। अच्छा एक चीज़ और बता देती हूँ, यहाँ पे हमने अकाउंट बनाया तो है ही, तो इसको हम आगे कैसे यूज़ करने वाले हैं।
आगे हम जो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी करेंगे, अभी एक ऑपरेशन का सम करेंगे, don't worry, कुछ एक और एडजस्टमेंट्स के साथ। बट बिफोर that मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, ये जो आपको परचेज दिख रहा है, ये जो आपको सेल दिख रहा है, इन्हें हम यूज़ करने वाले हैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में, क्योंकि इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी क्या होती है, एसेट खरीदना, एसेट बेचना। तो ये अकाउंट वहाँ भी काम आएगा, वहाँ पे हम ये परचेज और ये सेल उठाकर डालने वाले हैं। अब हम बात करें वही Operating activity की, लेकिन बैलेंस शीट पूरी दी हुई है, नोट्स टू अकाउंट्स दिए हुए हैं और चार पांच एडजस्टमेंट्स दिए हुए हैं। एक बार रीड कर लेते हैं पूरा का पूरा सम, तो समझ में आएगा क्या दिया हुआ है और हमें कहाँ से क्या पिक करना है। दिमाग में एक ब्लूप्रिंट बनाना है कि मेरा फर्स्ट स्टेप के अंदर क्या जाएगा, सेकंड स्टेप के अंदर क्या जाएगा, थर्ड में क्या जाएगा, and finally will get the answer. तो वो पूरा ब्लूप्रिंट के लिए एक बार क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं, मार्क कर लेंगे कि हमें ये फर्स्ट स्टेप में लेना है या हमें सेकेंड स्टेप लेना है या थर्ड स्टेप में लेना है। ठीक है, चलो अब रीड करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन रीडिंग में देखो, सबसे पहले बैलेंस शीट दी हुई है। बैलेंस शीट के अंदर equity and liability, share holders fund, share holders fund के अंदर share capital seven lakh fifty, seven lakh fifty, reserve and surplus three lakh ten, twenty thousand minus में दिया है, लेकिन रिजर्व एंड सरप्लस और शेयर कैपिटल दोनों के लिए नोट्स टू अकाउंट्स में नोट्स दिए हैं। First number share capital, equity share दिया है four lakh fifty last year, this year five lakh fifty, then five percent preference share दिया है, अगेन लास्ट ईयर थ्री लाख था, अब टू लाख है, लेकिन फाइव परसेंट है, मतलब उसका डिविडेंड फाइव परसेंट होगा। ये हमारे दिमाग में रखना है हमें, क्योंकि डिविडेंड हम फर्स्ट वाले स्टेप में ही लेते हैं। Then come to the second point, reserve and surplus, उसके नोट्स में जाइए। रिजर्व एंड सरप्लस में सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व है, वो बड़ा है, जनरल रिजर्व भी बड़ा है, ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व हो गया, वो हम लेंगे। Again balance and statement of profit and loss one lakh fifty, minus में वन लाख फोर्टी है, मतलब लास्ट ईयर लॉस था, इस साल प्रॉफिट है। हमें यही पार्ट पहला लेना है first to calculate net profit before tax and extraordinary item, उसके लिए हम ये वाला पार्ट लेंगे। कम अगेन ऊपर आ जाओ बैलेंस शीट के सेकंड वाले पार्ट में, लायबिलिटी वाले पार्ट में नॉन करंट लायबिलिटी दी है जिसमें एट परसेंट डिबेंचर्स हैं, एट परसेंट डिबेंचर मतलब उसका इंटरेस्ट एट परसेंट होगा। Two lakh sixty current year, last year one lakh fifty. Current liability eight percent bank loan भी दिया है, अगेन वहाँ पे भी इंटरेस्ट आने वाला है। फोर्टी फिफ्टी, लास्ट ईयर का फिफ्टी, इस साल का forty. Trade payable one lakh twenty, one lakh ten, trade payable और short term provisions, short term provisions में अगेन इन्होंने दिया है नोट्स टू अकाउंट, उसमें है provision for tax, provision for tax का करंट ईयर का बैलेंस, लास्ट ईयर का बैलेंस, ठीक है। अगेन हमें दी है एसेट्स, इसके बाद हमारी एसेट्स दी हुई हैं, उसमें कोई नोट्स टू अकाउंट नहीं है, ये अच्छा है, डायरेक्टली जो दिया हुआ वही है। फिक्स एसेट्स दिए हैं, tangible, intangible, non current investments सीधा सीधा दिया, देख लेंगे क्या बढ़ रहा है क्या कम हो रहा है। Then goodwill दिख रही है हमारी, अमोटाइज हुई है, तो हमें वो non cash non operating item में डालनी है। करंट इन्वेस्टमेंट्स हैं, Then that is current investment, हमें देखना है कहाँ डालना है, कौन से स्टेप में डालोगे आप बताओगे। इन्वेंट्रीज बढ़ रही हैं वो डालेंगे। ट्रेड रिसीवेबल सेम है, चेंज नहीं है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट तो हम लास्ट में ही लेते हैं। फिर आ जाता है हमारा एडिशनल इन्फॉर्मेशन। जब हम बात करते हैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन की तो मशीनरी सेल हो रही है विद the depreciation, मतलब मशीनरी अकाउंट बनाना पड़ेगा, ठीक है। डेप्रिसिएशन दिया हुआ है उसका सिक्सटी थाउजेंड टेंजिबल एसेट्स का, मतलब मशीन का हमें डेप्रिसिएशन दिया है तो हमें अकाउंट बनाने में आसानी रहेगी। डिविडेंड इक्विटी शेयर को एट परसेंट दिया है ओपनिंग बैलेंस पे, यानी कि डिविडेंड आ गया हमारा इक्विटी शेयर होल्डर्स का। नेक्स्ट है income tax given forty five thousand, इसका मतलब प्रोविजन फॉर टैक्स का भी अकाउंट बनाना पड़ेगा, ठीक है। एडिशनल डिबेंचर्स दिए हैं issued at par on first October, इसका क्लियर मतलब है। और बैंक लोन भी हमने रीपे किया है ऑन the same date, मतलब छः छः महीने के इंटरेस्ट का प्रोविजन देखना पड़ेगा हमें, क्योंकि अक्टूबर में रिडीम हो रहा है, अक्टूबर में ही इशू हो रहा है, तो सिक्स सिक्स मंथ ध्यान रखने हैं। At the end of the year preference share redeem कर दिए गए हैं at a premium of five percent, तो प्रेफरेंस शेयर को प्रीमियम किया एट the end पे, मतलब पूरे साल का डिविडेंड हम इसको देंगे। तो यहाँ से ये चीज़ पता चल रही है। और प्रीमियम हम कितना दे रहे हैं वो भी हमें दिख रहा है फाइव परसेंट। चलिए अब इसकी एंट्री स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन का, in that question format, that is cash flow from operating activity.
अभी हमें क्या निकालना है, first step net profit before tax and extraordinary item. उसके लिए हम अगर इसे यहाँ ना निकाल कर डायरेक्टली बाहर निकाल कर उसका वर्किंग नोट में डाल दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हम क्या करेंगे, पहले हम लिखेंगे सरप्लस, जो हमारा अमाउंट है, surplus balance in statement of profit and loss account. अब हमें क्या करना है, profit and loss account closing balance पहले देखना है कितना है। If you can see closing balance and then opening balance. Opening में you can see loss दिया है वन लाख फोर्टी थाउजेंड है यहाँ पे, and then that closing is given one lakh fifty, लेकिन ओपनिंग हमें माइनस में दिया है, लॉस दिया है। हमें पता है क्लोजिंग माइनस करते हैं, लेस, तो यहाँ पे हमें ध्यान रखना पड़ेगा ओपनिंग लेस लेस, तो इसलिए वो ऐड हो रहा है, तो मेरा अमाउंट बन रहा है टू लाख नाइन्टी थाउजेंड। अब आपको याद है इसके अंदर हम क्या चीज़ें ऐड करते हैं, क्या चीज़ डिडक्ट करते हैं। तो हम ऐड क्या करते हैं, यहाँ पे हम ऐड करते हैं सारे डिविडेंड ट्रांसफ़र, है ना। सो यहाँ पे जनरल रिजर्व में जो ट्रांसफ़र हो रहा है, हमने देखा था अभी जनरल रिजर्व के अंदर जो ट्रांसफ़र हो रहा था that we have seen in the balance sheet, कितना था वो ट्रांसफ़र, that transfer was thirty thousand. तो हम यहाँ थर्टी थाउजेंड उसको लिखेंगे, ठीक है। And then another one dividend, आपको देख आप हमने वही बैलेंस शीट के लास्ट में एडजस्टमेंट में पढ़ा था, डिविडेंड एट परसेंट है इक्विटी पे,
आप कैलकुलेट कर सकते हो, it will come thirty six thousand. Eight percent on the previous year balance, ध्यान रखना on the previous year balance that is four lakh fifty thousand. So उस पर आप कैलकुलेट करके देख सकते हो, आ जाएगा thirty six thousand. Again preference का डिविडेंड, प्रेफरेंस डिविडेंड, प्रेफरेंस का dividend five percent on the last year balance, again five percent on last year balance that is fifteen thousand. Calculate करके देख लो, ये भी आ गया। अब हमें चाहिए टैक्स, प्रोविजन फॉर टैक्स। अब प्रोविजन फॉर टैक्स हम सीधा नहीं डाल सकते, हालांकि उसमें मेड पेड दिया हुआ है। मेड जो है आप देखो कि एडिशनल इंफॉर्मेशन में क्लियरली गिवन है मेड, यहाँ पे ये this forty five thousand made add करते हैं, पेड नहीं, पेड हमें निकालना है। मेड और पेड के लिए हम क्या करेंगे, अकाउंट बनाएंगे। अकाउंट एक बार बना लेते हैं प्रोविजन फॉर टैक्स का, ठीक है। प्रोविजन फॉर टैक्स का अकाउंट हम बना रहे हैं यहाँ पर, और इसका जो भी अमाउंट होगा उसे हम ट्रांसफर कर रहे हैं अपने profit and loss this cash flow statement में, not profit and loss, cash flow statement के अंदर इसको लेकर जाएंगे। तो this is profit before tax and extraordinary items, ये तो आपको पता ही है। चलिए टू लाख नाइन्टी और ये सबको हमें ऐड करना है। This is sixty six thousand, this is sixty thousand. तो बेसिकली वन टू सिक्स आप ऐसे भी ऐड कर सकते हो, इजी हो जाएगा। One zero zero again this six, ठीक है। Then fourth number पे देखेंगे nine and twelve, twelve plus nine that is twenty one, twenty one का one two there four lakh sixteen thousand. ये हम ट्रांसफर करेंगे यहाँ पर, हम लिखेंगे यहाँ पर profit before tax and extra ordinary items लिखा। इसे वर्किंग नोट वन दे दो, उसमें से हमने उठाया है that is four lakh sixteen thousand. इसे ढंग से देख लो, वर्किंग नोट वन को ढंग से देख लो, this is working note one, क्योंकि इसके बाद हम इसको हटा देंगे, क्योंकि इसके बाद हमें एक और अकाउंट बनाना है। तो इसलिए आप देख लो सरप्लस है, क्लोजिंग, ओपनिंग, आए हम प्रॉफिट पे, transfer of general reserve add किया, डिविडेंड जो हमने पे किया वो ऐड किया, और provision for tax made, made paid कैसे निकालते हैं वो भी एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे प्रोविजन फॉर टैक्स का अगर मैं अकाउंट बनाऊं, this is rough, provision for tax का अकाउंट मैं बना रही हूँ। यहाँ पे ब्रॉड डाउन, यहाँ पे कैरेट डाउन, क्योंकि ये लायबिलिटी अकाउंट है, ठीक है। आपको क्या करना है, अपने बैलेंस शीट के अंदर अगर आप अमाउंट देखते हो तो ये क्लियरली गिवन है, this is forty thousand, This is fifty thousand and they have clearly given made. हम लिखते हैं यहाँ पे मेड मतलब इस साल जितना पैसा डाला अकाउंट में वो है फोर्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पे। तो आप इस साइड का टोटल करोगे तो एटी फाइव आ रहा है। तो what we can do is इसमें से ये फिफ्टी माइनस करके पेड निकाल देंगे। This paid is balancing figure जिसे हम यूज़ करने वाले हैं। वैसे तो ये टू बैंक होता है, बाय प्रॉफिट एंड लॉस होता है, लेकिन हाँ ये रफ निकाल रहे हैं तो हमें समझ में आता है क्या मेड है क्या पेड है। तो this is eighty five minus fifty, तो पेड कितना हुआ थर्टी फाइव। तो इसे हम यूज़ करने वाले हैं कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशंस में। अब आप क्या करेंगे, अब हम क्वेश्चन पढ़ेंगे ताकि हमें समझ में आए non cash non operating items क्या है और फिर बाकी अकाउंट बनाएं कैसे बनाना है। चलो रीड the question. अब हमें ढूंढना है क्वेश्चन के अंदर जो non cash non operating item में जाएगा, क्योंकि हम profit before tax and extraordinary item निकाल चुके हैं। अब नॉन कैश नॉन ऑपरेटिंग में डेप्रिसिएशन चाहिए। डेप्रिसिएशन चेक करते हैं क्या नीचे दिया हुआ है डेप्रिसिएशन, नहीं, yes, depreciation is given on tangible asset sixty thousand, तो डायरेक्टली उसे उठा लेंगे। नहीं दिया होता तो हमें एसेट का अकाउंट बनाना पड़ता है, जो हम बनाएंगे ही, क्योंकि हमें लॉस भी देखना है। Again loss on sale of machinery दिया हुआ है, during a year a piece of machinery costing sixty thousand on which depreciation charge twenty thousand was sold for twenty. तो आप देख सकते हो सिक्सटी वाली चीज़ बीस का डेप्रिसिएशन गया, चालीस की बची, सेल की है बीस में तो उसका लॉस भी आया है ट्वेंटी, ये भी समझ आ रहा है। फिर इंटरेस्ट, क्या हमने कोई कुछ इंटरेस्ट दिए हैं, एनी इंटरेस्ट? यस, डिबेंचर्स हैं, लोन है, एट परसेंट डिबेंचर है। अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि डिबेंचर्स हमने फर्स्ट अक्टूबर टू थाउजेंड नाइनटीन को इशू किए थे और बैंक लोन को भी रीपे हमने अक्टूबर में ही किया है, तो उसके इंटरेस्ट को हमें ध्यान से देखना पड़ेगा कि कितना देना है, ठीक है, वो एक बार हम कैलकुलेट कर लेंगे। Then दोनों के इंटरेस्ट, चाहे इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर हो, इंटरेस्ट ऑन बैंक लोन हो, गुडविल भी कम हो रही है हमारी, गुडविल अमोर्टाइज हो रही है, चेक, यस गुडविल हमारी अमोर्टाइज हो रही है, that is forty minus fifteen, twenty five thousand की। हम जो प्रीमियम दे रहे हैं रिडम्पशन के टाइम पे, एज we can see हम प्रेफरेंस शेयर रिडीम कर रहे हैं अपने प्रीमियम पे फाइव परसेंट, तो वो भी हमें राइट ऑफ करना पड़ेगा, वो भी कहीं ना कहीं हमारे प्रॉफिट को कम करके गया है, and that is not a operating activity, इसीलिए हम उसको भी ऐड करेंगे। चलिए see how we are going to write this all in the statement.
अब हम कर रहे हैं non cash non operating items, तो यहाँ लिखेंगे non cash and non operating
items, उसका एडजस्टमेंट कर रहे हैं, तो एडजस्टमेंट लिख सकते हो आप। अब सबसे पहली चीज़ हमने देखी थी वहाँ पे क्या, डेप्रीसिएशन क्लियरली गिवन है एडिशनल इंफॉर्मेशन में सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा था, सेकंड चीज़ हमने देखा loss on sale of machinery calculate किया था, सिक्सटी की थी, बीस का डेप्रिसिएशन, ट्वेंटी में सेल हुई तो ट्वेंटी थाउजेंड उसका लॉस हो गया। इतना तो हमें समझ में आता ही है कि सिक्सटी की कोई चीज़ है उसके ऊपर बीस का डेप्रिसिएशन लगे और बीस की वो सेल हो तो लॉस होगा कितना, that is twenty thousand. अब हम बात करते हैं इंटरेस्ट की। इंटरेस्ट सबसे पहले बात करते हैं, इंटरेस्ट एट परसेंट था डिबेंचर्स पे। If you can see debentures पे तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का डिबेंचर्स पे हम देंगे कितना, that is eight percent full, मतलब हमने एडिशनल नहीं लिए थे, लास्ट ईयर के जितने भी डिबेंचर्स थे उन पे तो पूरा देना है। One lakh fifty thousand into eight percent. जो एडिशनल आए, नए आए, आपने देखा नए वाले टू लाख सिक्सटी हैं, मतलब एडिशनल कितने आए, वन लाख टेन थाउजेंड। तो वन लाख टेन थाउजेंड पे eight percent into six months का, सिक्स बाई ट्वेल्व, तो ये आप कैलकुलेट करो, ये इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर आ गया है। Interest on debenture, if you can calculate this, this is twelve thousand and this is twelve thousand के बाद फोर्टी फोर हंड्रेड, ये ट्वेल्व थाउजेंड है, ये फोर्टी फोर हंड्रेड है, मतलब कितना हुआ sixteen four hundred, sixteen four hundred, ये कैलकुलेट कर सकते हो आप। Next interest on bank loan, ये हम देख रहे थे अभी हम, इंटरेस्ट ऑन बैंक लोन, सारे इंटरेस्ट क्योंकि ये फाइनेंशियल फाइनेंस से रिलेटेड है वो सब हम डाल देंगे यहाँ पे। अब बैंक लोन में रीपेमेंट की गई है, see fifty thousand ten thousand का रीपेमेंट है, तो फिफ्टी अगेन फिफ्टी थाउजेंड पे eight percent into six month, क्योंकि वो छः महीने के लिए हमने यूज़ किया, plus forty thousand into six by again six by twelve, that is eight by hundred and six by twelve, वही आ जाता है कि एट परसेंट है सिक्स मंथ का। So that total is your your अगर मैं कैलकुलेट करती हूँ तो this is three thousand sixteen hundred, तो that is thirty six hundred. तो कैलकुलेट किया थर्टी सिक्स हंड्रेड, ये वाला पार्ट हो गया। नेक्स्ट क्या है, goodwill, as you can see goodwill amortised है, गुडविल अमोर्टाइज्ड, गुडविल अमोर्टाइज्ड कितनी है, twenty five thousand, twenty five thousand हमारी गुडविल अमोर्टाइज्ड है, कम हुई है उससे। फिर लास्ट है हमारा एक प्रीमियम भी आ गया था, premium on redemption, premium on redemption
of preference share, preference share. Okay, तो हमारा एक लाख के प्रेफरेंस शेयर रिडीम हुए थे, उसके ऊपर हमने फाइव परसेंट प्रीमियम दिया है, तो एक लाख का फाइव परसेंट कितना, फाइव थाउजेंड। तो हमारा हो गया non cash non operating item. अब क्या करेंगे, इसको टोटल करेंगे, will get what, हमें क्या मिलेगा, that will be operating profits before changes in working capital, working capital से पहले का चेंज। इसके बाद हम देखेंगे एड लेस करेंगे जो अपने वर्किंग कैपिटल में हुए हैं। ये सारी चीज़ें हम ऐड कर रहे हैं। सी हम सारी चीज़ें ऐड करें, देखते जाते हैं कितना है। पहले ये देख लेते हैं, sixty plus twenty eighty, ninety, this is hundred, one lakh हो गया, वन लाख थर्टी, इसमें वन लाख थर्टी अगर मैं ऐड कर दूँ तो कितना हो जाता है, five lakh forty six thousand. तो ये हमारा आ गया। अब हम देखते हैं करंट एसेट करंट लाइबिलिटी में क्या क्या चेंज है और उसको हम एड लेस करेंगे। चलिए read the question now. Now we can see in the current liability trade, अगर अगर आप देखो तो एट परसेंट बैंक लोन दिया है, short term borrowings. Short term borrowings को हम नहीं लेंगे क्योंकि शॉर्ट टर्म बोरोइंग अगेन हमारा पार्ट आ जाता है उसके अंदर, that is financing, कि आपने लिया है, अगर पेमेंट लिया है या कुछ भी तो वो फाइनेंसिंग में चला जाएगा। यहाँ पे हम देखेंगे ट्रेड पेएबल्स, ट्रेड पेएबल हमारे बढ़ रहे हैं, लाइबिलिटी बढ़ रही है, उसे लेंगे हम। शॉर्ट टर्म प्रोविजंस में नोट्स है, शॉर्ट टर्म प्रोविजंस को देखें तो प्रोविजन फॉर टैक्स है, अगेन उसे भी नहीं लेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी हम टैक्स मेड और पेड में ले चुके हैं। तो करंट लाइबिलिटी में सिर्फ और सिर्फ ट्रेड पेएबल लेंगे जो टेन थाउजेंड से बड़ा है। नेक्स्ट करंट एसेट में आ जाइए, अगेन करंट इन्वेस्टमेंट हम नहीं लेते हैं then, क्योंकि current investment is a part of cash and cash equivalent में माना जाता है। इन्वेंट्रीज, यस इन्वेंट्रीज हम लेंगे। ट्रेड रिसीवेबल्स, ट्रेड रिसीवेबल में तो कोई चेंज हुआ ही नहीं है तो उसे लेने की ज़रूरत नहीं है। Cash and cash equivalent again हम नहीं लेते। हमें क्या लेना है, करंट लाइबिलिटी में से ट्रेड पेएबल, करंट एसेट में से only inventory. Trade payable ten thousand से बड़े हैं, इन्वेंट्री हमारी नाइन्टी फाइव थाउजेंड से बड़ी है, तो हम इन दोनों चीज़ों को वर्किंग कैपिटल चेंज में लेंगे। See how we will change. अब हम क्या करने वाले हैं, हम वर्किंग कैपिटल चेंज करने वाले हैं। एक इन्वेंट्री हमारा बढ़ा था, as we have seen in the question, inventories ninety five thousand से बड़ी है। कभी भी एसेट बढ़े तो वो माइनस होती है, और लाइबिलिटी बढ़े यानी कि ट्रेड पेएबल बढ़े थे हमारे, ट्रेड पेएबल हमारे बढ़े थे कितने, टेन थाउजेंड से, तो हमें ध्यान रखना है उसे प्लस करना है, टेन थाउजेंड को प्लस करना है। सो, हमारा अमाउंट यहाँ पे आ जाता है again five lakh forty six thousand, इसमें हम ये एट्टी फाइव थाउजेंड को माइनस करेंगे। This eighty five thousand we will reduce and then will get, क्या मिलेगा हमें, हमें मिलेगा cash generated, cash generated from operating activities before tax. हम टैक्स देने से पहले की बात कर रहे हैं। तो five lakh forty six minus eighty five, ठीक है, five lakh forty six minus eighty five, zero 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 one, six में से जाएगा एट फोर, अगेन एट हमारा जा रहा है फोर के नीचे, that is six and this is four, four lakh sixty one thousand. अब क्या करेंगे, लेस टैक्स पेड। अब ये टैक्स पेड यहाँ दिख रहा है साफ थर्टी फाइव थाउजेंड, ये थर्टी फाइव थाउजेंड हम इसमें से डिडक्ट करेंगे, आ गया हमारा answer cash flow from operating activities. यहाँ लिखेंगे cash flow from operating activities, ठीक है। फ्लो यूज करते हैं जब प्लस में आंसर आता है, cash used in operating activity तब यूज करते हैं जब माइनस में आंसर आता है। सी यहाँ पे प्लस में आंसर आ रहा है, पैसा आ रहा है, eleven minus five six, five minus three two, यहाँ पे हो गया, and then this is four. तो four lakh twenty six thousand हमारा आंसर है ऑपरेटिंग का। यहाँ पे हमें मशीन अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्यों? क्योंकि हम इन्वेस्टिंग नहीं बना रहे, क्योंकि हमारा डेप्रिसिएशन डायरेक्टली दिया हुआ है। डेप्रिसिएशन डायरेक्टली ना दिया होता तो शायद हमें मशीनरी अकाउंट बनाने की ज़रूरत पड़ती। इन्वेस्टमेंट हम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी अभी नहीं कर रहे हैं, इसीलिए हमें मशीन का अकाउंट बनाने की अभी ज़रूरत नहीं पड़ी। जब हम इन्वेस्टिंग करेंगे तब हम मशीन अकाउंट भी बनाएंगे। इसके बाद हम सीखेंगे इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। अभी तक आपने क्या किया, बड़े बड़े सब में ऑपरेटिंग को समझा। अब पहले हम इन्वेस्टिंग समझेंगे, फाइनेंसिंग समझेंगे, एंड then बड़े बड़े क्वेश्चन जिसके अंदर सब ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग सब करेंगे।